जय माँ मरी आप सभी को, मरी माँ सदा सहाय। आज इस वीडियो में मैं ऐसी बात करने वाला हूँ, इस टॉपिक पे बात करने वाला हूँ कि क्या सरल विधि से मुंजा को सिद्ध किया जा सकता है, प्रसन्न किया जा सकता है, इस बारे में। क्योंकि कई लोग ऐसे हैं जो उतनी देर तक बैठक नहीं कर पाते हैं, बैठ नहीं कर पा रहे हैं, साधना में मंत्र जाप नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या वो उसको सिद्ध कर सकते हैं प्रयोग मात्र से? कर सकते हैं, कर सकते हैं, परंतु प्रयोग ध्यान से सुनिएगा और उसको समझिएगा कि कैसे सिद्ध होता है और कैसे करते हैं। सर्वप्रथम आपको मरघट शमशान के पास या मसान के पास एक बरगद का पेड़ का चयन करना है। बरगद के पेड़ का चयन मैं क्यों बोल रहा हूँ, ज़्यादातर ग्रामीण इलाकों में देसी तंत्र में जितने भी छोटे बच्चों को उस पेड़ के नीचे गड़ाया जाता है, इस कारण से इसका निवास स्थान वहाँ पर होता है। आपके जो कपड़े रहेंगे काले रहेंगे, कफनी जो रहेगी काली रहेगी, टीका जो रहेगा काला रहेगा। आपको सामग्री क्या-क्या लेनी है? हल्दी, चावल, कुमकुम, नारियल, एक दारू का पौआ देसी जो लाल का होना चाहिए, मसाला बोलते हैं जिसको, एक दीपक कुल्हड़ जिसमें आप दारू लगाएंगे, एक दिया, पांच अगरबत्ती और लौंग, नींबू। ये सारी चीज़ जाके आप अर्पित करेंगे और सात प्रकार की मिठाई आप लगाएंगे। सात प्रकार की मिठाई आप लगा करके वहाँ पर दीपक प्रज्वलित करेंगे सरसों के तेल का, और आप उसको निमंत्रण देंगे कि हे मुंजावीर, मैं आपको निमंत्रण देता हूँ, मैं एक इक्कीस दिनों तक आपके इस मंत्र का तीन बार जाप करूँगा। तीन बार शाबर मंत्र दे, दिया जाएगा, क्योंकि इसमें आपको तीन बार जाप करूँगा। रात्रि काल में आकर के तीन बार सिर्फ जाप करूँगा और आप कृपा कर मेरे को दर्शन दें और मेरे कार्य को सिद्ध करें और मुझसे आप सिद्ध हों। उसके पहले आपको क्या करना है, अगर आप गुरुमुखी हैं तो आप अपने गुरु से इस साधना की, इस प्रयोग साधना की पूरी तरीके से आज्ञा ले लें, या फिर जैसे आप हमसे साधना लेते हैं तो आपको बंधन डाला जाएगा। भैरव बंधन जो डाला जाता है, है ना, धागे के द्वारा, वो धागे के द्वारा आपको भैरव बंधन डाला जाएगा, तब आपको ये साधना और मंत्र दिया जाएगा। विधि विधान तो मैं दे रहा हूँ, मंत्र तो खैर नहीं दूंगा मैं, यहाँ चोरी हो जाता है। तब आपको ये दिया जाएगा। आपको 21 दिन तक यही प्रयोग करना है। प्रतिदिन आपको नया भोग नहीं लगेगा। पहले दिन, सातवें दिन और इक्कीसवें दिन आपको भोग लगेगा, जो जो मैंने बताया। आप जाएंगे, तीन बार मंत्र पढ़ेंगे, पीछे मुड़कर नहीं देखेंगे, वापस आ जाएंगे। जैसे ही आप घर पे एंट्री लेंगे, अपने हाथ पैर धोए बिना नहीं जाएंगे।
ठीक, उसके बाद पहले दिन आपने ये किया, दूसरे दिन आपको सिर्फ जाके मंत्र पढ़ के दीपक प्रज्वलित करके और अगरबत्ती लगा करके मंत्र पढ़ के वापस आ जाना है। थर्ड डे, फोर्थ डे ऐसे करना है। फिर सातवें दिन फिर आपको जो सात प्रकार की मिठाई मैंने बताया वो लगेगी और दारू लगेगी। आप डे चढ़ाए, फिर रिटर्न आ गए। फिर आठवें दिन, नौवें दिन, दसवें दिन, ग्यारहवें दिन, बारहवें दिन ऐसा चलता रहेगा। इक्कीसवें दिन आपको करना क्या है, सिर्फ या तो कलेजी या फिर अंडा, या तो कलेजी या फिर अंडा, उसमें चार बार कुमकुम से तिलक करके आपको पान के पत्ते में अर्पित करना है। और अब बोलना है कि मैंने आपकी इक्कीस दिन तीन बार शाबर मंत्रों का जाप किया है, ठीक, अब मेरे को आप दर्शन देंगे। और आपको इक्कीसवें दिन तक रुकने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। आपको मुश्किल से मुश्किल सात से ग्यारह दिन में वो दिखना चालू हो जाएगा। उसके बाद क्या है, आप इससे काम कोई भी ले सकते हो। मेरे को मुंजा की पावर बताने में, शक्ति बताने में पहले भी मैंने वीडियोस में बहुत सारी इसकी तरीके बताए हैं, शक्ति बताई है कि क्या करता है, कैसे करता है। तो ये सरल प्रयोग होता है। अब बात आती है कि आप मंत्र क्या खड़े होकर पढ़ेंगे, बैठकर पढ़ेंगे, किस अवस्था में पढ़ेंगे। तब आपको बता रहे हैं कि आपको करना क्या है। जब आपने दीपक प्रज्वलित कर दिया, भोग अर्पित कर दिया, धूप दीप अगरबत्ती कर दी, आपने अपने गुरु का बंधन डाला हुआ है, आपने या फिर जो गुरु आपके नहीं हैं तो हमारा भैरव बंधन डाला हुआ है। भैरव बंधन आपको भी मालूम है ज़रूरी क्यों है, क्योंकि आप जब जाएंगे तो हो सकता है आपके साथ कुछ नुकसान ना हो जाए, हो सकता है वो आपको मारने को ना दौड़े, क्योंकि बच्चों की आवाज़, चीखने चिल्लाने की आवाज़ आने लगती है चार पाँच दिन के अंदर, ठीक। तो इस कारण से वो डाला जाता है कि आपको कोई नुकसान ना पहुंचे। तो सातवें आठवें दिन के अंदर वो दिखना चालू हो जाता है। अब जब वो सातवें आठवें दिन के अंदर आपको परेशान करना दिखना चालू हो जाएगा, तब आपको बंधन काम आएगा कि आप डरे नहीं। और ये प्रयोग करना कब है साधना का, ये आपको करना है कब, रात्रि नौ के बाद। मैं रात्रि नौ के बाद इसलिए बोल रहा हूँ ताकि वहाँ पर थोड़ा सुनसान भी हो जाए। कई लोग करना चाहते हैं लेकिन डरते भी हैं, तो डरेंगे नहीं, ठीक। सिर्फ तीन बार मंत्र पढ़ना है, हार्ड टू हार्ड आपको एक मिनट लगेगा मंत्र पढ़ने में, एक मिनट लगेगा सिर्फ मंत्र पढ़ने में। अब आपने तीन बार पढ़ा, पीछे मुड़कर नहीं देखना, भोग क्या कर रहा है, आवाज़ क्या आ रही है पीछे से, कुत्ते बिल्ली कौए किसी की भी आवाज़ आ रही नहीं देखना है, सीधे रिटर्न घर चल के आ गए। फिर यही आपको इक्कीस दिन करना है। वो आपको सपने में दिखने लगेगा, आपको प्रत्यक्ष दिखेगा और ये सारी चीज़ करने लगेगा। मंत्र जो रहता है वो आपको किसी भी यूट्यूब चैनल पर नहीं मिलेगा, क्योंकि ये जो मंत्र है भरभरा मंत्र होता है।
ठीक, भरभरा मंत्र आपको दिया जाएगा। भरभरा मंत्र एक ग्रामीण मंत्र जो होता है तो भरभरा मंत्र वैसे ही होते हैं शाबर जैसे, परंतु भरभरा मंत्र काफ़ी अग्रेसिव और जैसे बोलते हैं ना गाली गलौज देते हैं, उस तरीके के मंत्र होते हैं जो काफ़ी अग्रेसिव और बहुत तेज़ चलते हैं। इसी कारण से भरभरा मंत्र काफ़ी प्रचलित होते हैं। आप छत्तीसगढ़ में देखेंगे तो ज़्यादातर लोग भरभरा मंत्र ही चलाते हैं, या जितने गांव आदिवासी इलाकों में आप घुसते जाएंगे जो बड़ा देव चलाते हैं तो भरभरा मंत्र ही चलाते हैं। उस कारण से भरभरा मंत्र काफ़ी अचूक होते हैं। अब आपने जब उसको ये सारी चीज़ बताई, करना चालू कर दिए, अंडा या कलेजी अर्पित करा तो वो दिखना चालू हो जाएगा। आप उससे काम ले सकते हैं, सारी चीज़ ले सकते हैं। अब इसमें आते हैं, इसमें कुछ मिथ और भ्रम भी है कि वो क्या इक्कीस दिन बाद हमको मार तो नहीं देगा या कुछ ऐसा कर तो नहीं देगा, तो नहीं, ठीक। भैरव बंधन डला है आप पे, कभी कोई नहीं मार पाएगा। काल भैरव बंधन डल गया मतलब आपको कोई टच भी नहीं कर सकता। आप उससे काम ले रहे हो, आप उससे अपना मान लो मारण का काम ले रहे हो, मान लो आप विद्वेषण का काम ले रहे हो, वशीकरण का काम ले रहे हो, ये मंत्र आपको सारा किसी में काम आने लगेगा, तब जा कर के ये चीज़ सिद्ध होती है। अगर आपको ये मंत्र चाहिए है तो इसकी एक दक्षिणा राशि रखी गई है जो कि माता मरही के मंदिर निर्माण हेतु रखी गई है और बहुत ही कम दक्षिणा राशि रखी गई है, इतनी भी नहीं है कि कोई दे ना पाए। वो दे करके आप ये भरभरा मंत्र ले सकते हो। और हाँ, ये भी गारंटी मैं दे रहा हूँ, ये भरभरा मंत्र अगर आपको पूरे यूट्यूब पर कहीं मिल जाए, ठीक, तो हम डबल दक्षिणा देने को तैयार हैं। तो आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये मंत्र चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में नंबर डला हुआ है, आप वहाँ से हमें कॉल करके, मैसेज करके ये दक्षिणा के बाद आप ले सकते हैं। और समस्त विधि विधान मैंने पूरा बता दिया है अभी। अगर इसमें भी आपको कुछ समझ ना आया हो तो भी आप डिस्कस कर सकते हैं। आशा करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। जय माँ मरी।